सलाम अलेकम वरे मतुल्ला वरकातु बिस्मिल्ला रह्मान रहीम आज देखिए जिल्लेब भी बना रहे हूं मेरा श्टैल उसके लिए पौव किलो मैदा ली एक मुठी चामल का आटा ली थोड़ा ये साल्ट ली क्यूंकि गल्ले में खराशने होते डाल देते हूं और जो है स बेकिन सोडा है इन शूदा, यह भी यह ऐ बेकिं पॉडर है यह बेकिंग पॉडर है यह बुदालना है और यह जुदा ऑलाईची का पॉडर है इल दिये, इलाइचे निकाल दे तिम्बाज साड़ें, और पॉखिलो मैदा को, जो है सो, 100 ग्राम दही दालना, असल इंपोर्टेंट ये है, डही डालना है, खट्टा डही दाले तो अच्छा है, मेरे पास खट्टा निये, अब जो भी है डाल देरी में, इसी से मिक्स करने, नई तो कम पड़े तो ये मैं खुनकुना पानी ले, इससे बिगा के अब भी दिखाती, बनकर रड़े ये मेरा आटा, इसको 12 गंटा रष्ट देना है, अब फजर के बाद मैं बिगारीं, और जो है से, लास्ट में उपर से, वन स्पून तेल दाल देके छोड़ देना, इ इसका शीरा बनाने के लिए गूर लेना, ये गूर कम है मेरको, आप चाहे तो शक्कर से भी बना सकते, मैं भी दुकान जगए तो निचे दलाऊंगी, ये थोड़ा इचे, एक किलो मैदा को, आदा किलो गूर लेना, आदा किलो शक्कर, आप जो चाहे लिजिए, उसके आते हैं, फजर के बाद बिगाली में, अगर आप सुबा में बनाना चाहे तो रात में बिगालीजी, इसको मैं छोड़ देती, शाम में बताती, ये मेरा अच्छा आटा, बिगा, थोड़ा कमीर आया, आप जहसे ये गूर आदा किलो, इसको फोड़ के शीरा बनाती, बन कर देती, इलाइची का छिलका अस्केन दाली में, ए ठंडा होनी को रख देती, जिले भी तलते वगत बताती आपको, डूद की प्याकेटी में भरली में आता, थोड़ा नीच्छे कैंची से काटली में, इसके बाद तेल गरम हुगे मेरा, बिस्मिल्ला इर्रह्मान इर डाल ले रहें, डाल कर बताती, देखे, बन गए मेरा, विडियम स्लोपी फकाना है, और डालते की फूला, पतला था न, विस्मिल्ला इरा माने रही, ये चूस लेता, शीर आच्छा चूस लेता, देखे, एक ट्रिप सूस लिए, शीरे में से निकालना है, रिशोट कर लेना है, इस सब निकालके, फिर दूसरा ट्रिप तल रही हूँ, फिर इसमें डिप करना है, निकालके बताती, ये बनकर रेड़ी है मेरे जिल्लेब भी, माशायला, माशायला, बहुत टेस्ट ही रहता, पहले बना चुके हूँ, जो है सब वीडियो नियारे बोल रहे है, मेरे फ्रेंस, इसलिए फिर मैं बनाई, अब भी मैं थोड़ के खाई, बहुत क्रिस्पी है, कुरुम कुरुम ब आप शक्कर में भी बना सकते हैं, गोड में भी बना सकते हैं, आप लगों भी ट्राइ कीजिए, वीडियो शेर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ओके बाई, अल्लाहाफीज